सोलन में महिला मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष रश्मी धरसूद द्वारा रैसवारता का आयोजन किया गया प्रेस वार्था के दौरान उन्होंने कहा कि हालिस्तान समर्थकों द्वारा उनके नेताओं को धंकी दी जा रही थी कि उन्हें राश्ट्रिय ध्वज फहरा ने नहीं दिया जाएगा इसलिए महिला मोरचा ने निन्ना इली आय कि प्रदेश के हर घर में आप राश्ट्रिय द्वज फैराया जाएगा जिसके चलते महिला मोरचा की महिलाओं को आज द्वज वितृत किए गए है ताकि स्वतंत्रता दिवस पर हर धर में वर्च फहरा कर धंकी देने वाले राश्ट दोही को नूप और जवाब दिया जा सके जिसके लिए हिमाचल की महिलाएं ही काफी हैं इस मोग धर प्रदेश अध्यक्ष रश्मी धर्सूद ने कहा कि भारत वर्ष की 75B स्वतंत्रता बर्षगाण पर महिला मोर्चा 75 प्रदेश की स्वतंत्रता महिला सेनानियों को सम्मानित करेगा। उन्होंने बताया कि सिर्मोर से संबंध रखने वाली स्वतंत्रता सेनानी स्वर्गिय बालमो देवी और सुनहली देवी के बलिदान को भी स्वतंत्रता दिवस पर याद किया जाएगा उन्हें पुश्पांजरी अर्पित कर उनके परिवार के सबस्यों को सम्मानित करने का क साथ ही महिला मोर्चा प्रदेश के प्रतेग घर में राश्विय अध्वर्ज लहराईदी जिसके लिए राश्विय अध्वर्ज आज वित्र किये गए हैं। प्रहरी देवी जो की सिर्मोर से संबंद रखती हैं जो अब हमारे बीच नहीं हैं उनको उनकी पुषपांजली और उनके परिवार के सदस्वों को सम्मानित करने का जो है वो हमने निर्णे लिया हैं और हम ये 15 अगस्त को करेंगी। कि हम हर घर पे जो है वो तिरंगा फैलाएंगे और उस तिरंगे की माध्यम से उनको ये जवाब देंगे कि तिरंगा हमारे देश की आन शान और ये पूरे देश में एकता का प्रतीक जो है वो ये हमारा तिरंगा है तो हर घर में इस बार तिरंगा जाएगा और बूत में जो हमारी बीस पहने हमने जोड़ी हैं, उनको भी इस तिरंगे का वित्रण आज हमने आप यहां पर किया। बीती आदों से नाता सहेशना सीखा। हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा। गिरने लगती जब तो उनसे संबलना सीखा। उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा। गर से दूर होकर भी दिल को हमेशा यह एहसास रहता है। उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है। भूशन जूलर्स अनमोल रिष्टों के लिए। भूशन जूलर्स अनमोल रिष्टों के लिए। भूशन जूलर्स अनमोल रिष्टों के लिए। भूशन जूलर्स अनमोल रिए। झाल झाल